हेलो, नमस्कार, जय हिंद। हम लोग भारत के भौतिक प्रदेश पढ़ रहे हैं और भौतिक प्रदेश में भारत की भू आकृतियों के बारे में पढ़ रहे थे, जिसमें हिमालय पर्वत के बारे में हम लोग पढ़े थे, विशाल मैदान के बारे में, मध्यवर्ती उच्च भूमि के बारे में। पिछले एपिसोड में मध्यवर्ती उच्च भूमि में उत्तर मध्यवर्ती उच्च भूमि और दक्षिण मध्यवर्ती उच्च भूमि। उत्तर मध्यवर्ती उच्च भूमि में अरावली पर्वत श्रेणी और मालवा का पठार और दक्षिण मध्यवर्ती उच्च भूमि में विंध्यन पर्वतमाला और सतपुड़ा पर्वतमाला के बारे में पढ़े थे। अभी पढ़ेंगे इस एपिसोड में प्रायद्वीपीय पठार के बारे में। प्रायद्वीपीय पठार को कई भागों में बांटा गया है। एक मालवा का पठार, सॉरी दक्कन का पठार। दक्कन का पठार दो है, एक उत्तरी दक्कन का पठार, एक दक्षिणी दक्कन का पठार। एक दक्कन का पठार, पूर्वी पठार। पूर्वी पठार को छोटा नागपुर का पठार भी कहते हैं। पश्चिमी पहाड़ियाँ और पूर्वी पहाड़ियाँ, इसी चीज़ को हम लोग देखते हैं। ये प्रायद्वीपीय पठार। प्रायद्वीपीय पठार का विभाजन दक्कन का पठार या प्रायद्वीपीय पठार। हालांकि प्रायद्वीपीय पठार के अंदर का सब आएंगे, लेकिन मुख्य रूप से प्रायद्वीपीय पठार दक्कन के पठार को कहा जाता है, इसलिए दक्कन के पठार को प्रायद्वीपीय पठार भी कहते हैं। एक पूर्वी पठार या छोटा नागपुर का पठार जिसे कहते हैं, यह है दक्कन का पठार। ये दक्कन का पठार है। ये दो भागों में है, एक उत्तरी दक्कन, एक दक्षिणी दक्कन। यहाँ से डिवाइडेड है, उत्तरी दक्कन, दक्षिणी दक्कन। उसके बाद है छोटा नागपुर का पठार या पूर्वी पठार। ये है पूर्वी पठार, इसे ही बोलते हैं छोटा नागपुर का पठार। पश्चिमी घाट पर्वत, ये पश्चिमी घाट पर्वत है। ये पर्वत जो है पश्चिमी घाट पर्वत है, पश्चिमी तट के सहारे सहारे, जिसे सह्याद्री पर्वत भी कहते हैं। और इधर है एक पूर्वी घाट पर्वत, जिसे पूर्वार्धी पर्वत भी कहते हैं, पूर्वी घाट पर्वत या पूर्वार्धी पर्वत श्रेणी। इसी के देखते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं इन सब के बारे में ये मैप पर। दक्कन का पठार, दक्कन का पठार हमने बताया अभी दक्कन का पठार को दो भागों में बांटा गया है, एक उत्तरी दक्कन का पठार और एक दक्षिणी दक्कन का पठार। उत्तरी दक्कन का पठार मुख्यतः मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ राज्यों में विस्तृत है। मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़। उसके बाद उसके दक्षिण के जो भी राज्य हैं, आंध्र, तेलंगाना, कर्नाटक और तमिलनाडु, इनमें दक्षिणी दक्कन का पठार है। यानी कि दक्कन के पठार की स्थिति इन दो इन सभी राज्यों में है, जिसमें से मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ में उत्तरी दक्कन, आंध्र, तेलंगाना, कर्नाटक और तमिलनाडु में दक्षिणी दक्कन का पठार है।
इसकी उत्पत्ति कार्बोनिफेरस युग में हुई थी। हमने युगों के बारे में आपको बताया था पीछे एपिसोड में। तो उसमें से कार्बोनिफेरस युग है जो एक प्राचीन युग है। इस प्राचीन युग कार्बोनिफेरस युग में ही इस दक्कन के पठार की उत्पत्ति हुई थी। यहाँ से दामोदर नदी, सोन महानदी, गोदावरी नदियों के बेसिन में कोयले का निर्माण हुआ है। इस दक्कन के पठार में ही ये सब नदियाँ बहती हैं जहाँ से कोयले का निर्माण हुआ है। यानी कि मुख्य रूप से नदी घाटी के क्षेत्रों में कोयला का निर्माण होता है, कोयला उत्पन्न होता है। यानी कोयला जहाँ भी मिलता है तो अधिकांश संभावना है, हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं, लेकिन अधिकांश संभावना है कि नदी बेसिन, नदी घाटी के क्षेत्रों में ही कोयला पाया जाएगा। क्रिटेशियस युग में अत्यधिक ज्वालामुखी उद्गार से दक्कन ट्रैप का निर्माण हुआ है। दक्कन ट्रैप जब हम लोग चट्टानों के बारे में पढ़ रहे थे तो उस समय दक्कन ट्रैप के बारे में हमने बताया था कि दक्कन ट्रैप पृथ्वी के अंदर ज्वालामुखी के उत्पन्न होने से लावा से, लावा के बिखराव से दक्कन ट्रैप बनता है। ट्रैप का अर्थ ही होता है लावा के द्वारा उत्पन्न सीढ़ीदार आकृति। ट्रैप का Hindi अर्थ यही होता है। और दक्कन ट्रैप यानी कि लावा से जो भी बनता है वहाँ की आसपास की मिट्टी काली मिट्टी होती है, क्योंकि ट्रैप से काली मिट्टी का ही निर्माण होता है। तो <clears throat> क्रिटेशियस युग में अत्यधिक ज्वालामुखी उद्गार से दक्कन ट्रैप का निर्माण हुआ, जिसमें काली मिट्टी पाई जाती है। इसका विस्तार जो है महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, ये उत्तरी दक्कन, और आंध्र, तेलंगाना, कर्नाटका, तमिलनाडु, ये दक्षिणी दक्कन। यानी कि त्रिभुजाकार आकृति है। अभी मैप पर आप लोग देखें, त्रिभुजाकार आकृति अभी दिखा रहे हैं मैप पर। दक, दक्कन का पठार के पश्चिम की ओर, पश्चिम की ओर सह्याद्री पर्वत है, जिसे पश्चिमी घाट पर्वत श्रेणी कहते हैं। पूर्व की ओर पूर्वार्धी पर्वत, जिसे पूर्वी घाट पर्वत श्रेणी कहते हैं। उत्तर की ओर सतपुड़ा पर्वत है और दक्षिण की ओर नीलगिरी पर्वतीय घाट है। नीलगिरी पर्वतीय घाट जो है पश्चिमी घाट पर्वत श्रेणी और पूर्वी घाट पर्वत श्रेणी जहाँ मिलती है आपस में, उन दोनों के मिलन स्थल को ही पर्वतीय घाट बोलते हैं, जिसे नीलगिरी पर्वतीय घाट कहते हैं। इसकी औसत ऊंचाई जो है दक्कन पठार की औसत ऊंचाई तीन हजार से नौ, सॉरी, तीन सौ से नौ सौ मीटर है, यानी कि एक हज़ार मीटर से भी कम है। और एक हज़ार मीटर से कम अगर किसी की ऊंचाई है तो वो पर्वत तो नहीं हो सकता है, ये तो हम जानते हैं, पहले से पढ़ चुके हैं। तो पर्वत नहीं है, यह है ही पठार। तो <clears throat> शुष्क क्षेत्र का, शुष्क क्षेत्र है, इसे ही यहाँ पर वृष्टि छाया प्रदेश है। शुष्क क्षेत्र इसलिए बारिश, क्योंकि यहाँ मानसून नहीं आता है। मानसून क्यों नहीं आता है? क्योंकि पश्चिमी घाट से रुक जाता है, इसके बारे में अभी देख रहे हैं। इसके पूर्वोत्तर में छत्तीसगढ़ में दण्डकारण्य का पठार है। छोटा नागपुर पठार जो पूर्वी पठार है उसका ही भाग है, जो इसके पूर्वोत्तर साइड में है, इसके पूर्वोत्तर दिशा में है दण्डकारण्य का पठार।
दण्डकारण्य का पठार जो पूर्वी पठार का ही दक्षिणी हिस्सा है, दण्डकारण्य का पठार। और इसी पर दण्डकारण्य का पठार पर ही एक छोटा सा पठार है, लोकल पठार, जिसे बोलते हैं बस्तर का पठार। यानी कि dakkan pathar और छोटा नागपुर पठार के बीच में एक पठार है दण्डकारण्य का पठार, और दण्डकारण्य के पठार में एक छोटा सा पठार है बस्तर का पठार। और बस्तर का पठार टीन उत्पादन हेतु प्रसिद्ध है। यहाँ भारत का एकमात्र स्थान है जहाँ से टीन का उत्पादन होता है, उत्खनन होता है। इसके उत्तर में महानदी बेसिन है। दण्डकारण्य पठार के उत्तर में महानदी बेसिन है, महानदी घाटी, जो धान उत्पादन के लिए बहुत प्रसिद्ध है। इस घा, घाटी में, महानदी घाटी में धान का उत्पादन ज़्यादा होता है, यानी कि उत्पादकता यहाँ की ज़्यादा होता है, क्योंकि यहाँ पर दक्कन ट्रैप प्रकार का मिलता है, यानी कि काली मिट्टी बन मिलती है यहाँ पर, जिसमें पानी सोखने की क्षमता ज़्यादा होती है, तो इसलिए यहाँ पर महानदी बेसिन में इस धान उत्पादन ज़्यादा होता है, उत्पादकता। बस इसीलिए महानदी बेसिन अधिकांश रूप से कहाँ है? छत्तीसगढ़ में। तो धान उत्पादन के लिए इस प्रसिद्ध है, इसलिए छत्तीसगढ़ को धान का कटोरा बोलते हैं। छत्तीसगढ़ को धान का कटोरा बोलते हैं। ये छत्तीसगढ़, उड़ीसा, महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश में है दण्डकारण्य का पठार। दण्डकारण्य के पठार से ही एक नदी निकलती है, इंद्रावती नदी, और इसी इंद्रावती नदी पर चित्रकूट जलप्रपात है, और इस चित्रकूट जलप्रपात को भारत का नियाग्रा जलप्रपात कहते हैं, मिनी नियाग्रा जलप्रपात कहते हैं चित्रकूट जलप्रपात को। और ये दण्डकारण्य पठार जो है, इस दण्डकारण्य पठार पर ही भगवान राम वनवास काटे थे। चौदह वर्ष का वनवास इस दण्डकारण्य पठार पर ही काटे थे। ये आप देख सकते हैं, ये स्थिति है, इधर से ये ये स्थिति है मध्यवर्ती उच्च भूमि का। इसको पिछले एपिसोड में हम लोग पढ़ चुके हैं, दो भागों में बांटकर, उत्तर मध्यवर्ती उच्च भूमि और दक्षिण मध्यवर्ती उच्च भूमि। उत्तर मध्यवर्ती उच्च भूमि में अरावली पर्वत श्रेणी और मालवा का पठार पढ़े थे, और दक्षिण मध्यवर्ती उच्च भूमि में विंध्यन पर्वत श्रेणी और सतपुड़ा पर्वत श्रेणी के बारे में पढ़े थे। मध्यवर्ती उच्च भूमि अभी हम लोग पढ़ रहे हैं दक्कन का पठार। ये है दक्कन का पठार, ये दक्कन का पठार है, और दक्कन का पठार दो भागों में बटा हुआ है, उत्तरी दक्कन का पठार, दक्षिणी दक्कन का पठार। उत्तरी दक्कन का पठार महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ राज्यों में विस्तृत है। दक्षिणी दक्कन का पठार आंध्रा, तेलंगाना, कर्नाटका और तमिलनाडु, इन राज्यों में विस्तृत है दक्षिण दक्कन का पठार। ये दक्कन का पठार है और ये यहाँ पर आपको दिख रहा है छोटा नागपुर का पठार। ये है छोटा नागपुर का पठार, जिसे पूर्वी पठार भी कह सकते हैं, पूर्वी पठार अथवा छोटा नागपुर का पठार। तो ये छोटा नागपुर पठार का दक्षिणी भाग यहीं पे है दण्डकारण्य का पठार। दण्डकारण्य का पठार यानी कि dakkan pathar के पूर्वोत्तर की ओर और पूर्वी पठार के दक्षिण की ओर दण्डकारण्य का पठार है, जिस पर बस्तर का पठार है जो टीन उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, अभी हम लोगों ने पढ़ा। और दण्डकारण्य पठार और भगवान राम निवास करते थे। ये दक्कन का पठार जो है, ये सब दक्कन का पठार मुख्य रूप से यहाँ पर जलवायु मानसून बहुत कम आता है, इसलिए यहाँ पर वृष्टि छाया प्रदेश कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर बारिश नहीं होती, जलवायु नहीं आता है। क्योंकि हम लोग जलवायु जब पढ़ेंगे तो वहाँ पर देखेंगे कि यहाँ दक्षिण पश्चिम मानसून यहाँ इधर से आता है, दक्षिण पश्चिम मानसून। और दक्षिण पश्चिम मानसून जब आता है तो यहाँ पर पश्चिमी घाट पर्वत श्रेणी है और पश्चिमी घाट पर्वत श्रेणी से टकराकर इधर बारिश करता है, तो इधर तटीय क्षेत्र में जमकर बारिश होती है। यहाँ इधर से इधर चला जाता है, सीधा चला जाता है, यानी कि टकराता नहीं है, हवाएं टकराती नहीं है तो बारिश नहीं कर पाती हैं, तो इधर बारिश कम होती है। इस और ये पश्चिमी घाट पर्वत श्रेणी बहुत ऊंचा है, इसलिए ये हवाएं अगर पास करती भी है तो उधर नीचे उतरती है, और जब हवाएं नीचे उतरती है तो वहाँ पर बारिश नहीं होती है, क्योंकि उच्च दबाव का क्षेत्र बन जाता है, निम्न दबाव का क्षेत्र नहीं बनता है। तो इन सब चीज़ों के बारे में हम लोग देखेंगे मानसून वाले चैप्टर में। अभी फिलहाल इतना जान लीजिए कि वृष्टि छाया प्रदेश इसी दक्कन के पठार में ही आता है। नेक्स्ट है छोटा नागपुर का पठार। छोटा नागपुर का पठार, छोटा नागपुर के पठार की स्थिति हमने आपको अभी दिखाया। इसका विस्तार झारखंड, वेस्ट बंगाल, बिहार और छत्तीसगढ़, झारखंड, वेस्ट बंगाल, बिहार और छत्तीसगढ़ में है, लेकिन अधिकांशतः झारखंड में है। इसके उत्तर में गंगा का मैदान है, दक्षिण में महानदी घाटी है, अभी हमने महानदी के बारे में बताया जो धान उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। पूर्वोत्तर में राजमहल की पहाड़ियां हैं। राजमहल की पहाड़ियां जो वेस्ट बंगाल और झारखंड में है। दरअसल छोटा नागपुर पठार के पूर्वोत्तर साइड में एक पहाड़ी है छोटी सी, जिसे राजमहल की पहाड़ियां कहते हैं, और राजमहल की पहाड़ियों का विस्तार पूर्वोत्तर की ओर जाते हुए बांग्लादेश तक गया है, जो अभी कट गया है नदियों के कारण। इसके पश्चिम में विंध्यन और सतपुड़ा पर्वत श्रेणी है और दक्षिण पूर्व में बंगाल की खाड़ी है। ये है छोटा नागपुर का पठार, ये छोटा नागपुर का पठार, और इधर है ये राजमहल की पहाड़ियाँ। ये राजमहल की पहाड़ियाँ हैं जो छोटा नागपुर पठार का ही पूर्वोत्तर वाला विस्तार है। यहाँ से ये पहाड़ियाँ वैसे तो गई हैं यहाँ तक। ये गारो खासी जयंतिया जो मेघालय में पठार है, पूर्वोत्तर राज्यों में मेघालय में पहाड़ी है गारो खासी जयंतिया नाम से कुछ, वहाँ तक ही ये पठार का विस्तार पहले गया था। लेकिन यहाँ पर ब्रह्मपुत्रा नदी, ये ब्रह्मपुत्रा नदी है और इधर से आती है गंगा नदी।
ब्रह्मपुत्रा में ही मिल जाती है आगे। तो ब्रह्मपुत्रा, गंगा एवं अन्य इसकी सहायक नदियों ने बांग्लादेश में, ये बांग्लादेश का एरिया है, तो बांग्लादेश में इस पठार को काट छांट दिया है और इस पठार को काट छांट दिया है तो यानी कि ये वाला मैदानी क्षेत्र बन गया है। लेकिन मूल रूप से ये गारो खासी जयंतिया इसका ही भाग है। छोटा नागपुर पठार के उत्तर में इधर गंगा का मैदान है, मध्य गंगा का मैदान और निम्न गंगा का मैदान, गंगा का मैदान है। इसके पश्चिम में ये है, ये विंध्यन और सतपुड़ा, विंध्यन और सतपुड़ा पर्वत श्रेणी। इधर दक्कन का पठार है और इधर बंगाल की खाड़ी है ही। इसका क्षेत्रफल पैंसठ हजार वर्ग किलोमीटर है। छोटा नागपुर पठार का क्षेत्रफल है पैंसठ हजार वर्ग किलोमीटर। यहाँ पर कुछ नदियां बहती है जैसे दामोदर, सुवर्णरेखा, बराकर, बैतरणी और ब्राह्मणी। और दामोदर नदी छोटा नागपुर पठार को दो भागों में विभाजित करती है और दामोदर नदी भ्रंश घाटी में प्रवाहित होती है। दामोदर नदी हमने बताया था आपको पिछले एपिसोड में ही कि भारत में तीन नदियां हैं जो भ्रंश घाटी में प्रवाहित होती है। भ्रंश घाटी का मतलब दबा हुआ अवतलित क्षेत्र, किसी कारणवश जमीन का कुछ क्षेत्र अंदर नीचे धंस गया है, दब गया है, तो उस अवतलित क्षेत्र में, दबे हुए क्षेत्र में अगर नदी बहने लगी तो उसे भ्रंश घाटी कहते हैं। और भारत में तीन नदियां भ्रंश घाटी में बहती है, नर्मदा, ताप्ती और ये गोदावरी, सॉरी दामोदर। नर्मदा, ताप्ती और दामोदर, ये तीन नदियां भ्रंश घाटी में बहती हैं। तो नर्मदा ताप्ती के बारे में हम लोग पढ़े थे जब विंध्यन पर्वत श्रेणी और सतपुड़ा पर्वत श्रेणी की पढ़ रहे थे। तो ये है दामोदर नदी। ये दामोदर नदी छोटा नागपुर पठार को के बीच से भ्रंश घाटी में बहती हुई छोटा नागपुर पठार को दो भागों में विभाजित कर देती है। ये भ्रंश घाटी में बहती है, इसे दो भागों में विभाजित कर देती है। उत्तर में हजारीबाग पठार एवं कोडरमा का पठार, उत्तर में जो उत्तर का छोटा नागपुर पठार उसे बोलते हैं हजारीबाग पठार एवं कोडरमा का पठार, और दक्षिण में रांची का पठार बोलते हैं या संप्राय मैदान, रांची का पठार या संप्राय मैदान। ये खनिजों की दृष्टि से सर्वाधिक संपन्न है। छोटा नागपुर का पठार जो है यहाँ पर खनिज ज्यादा मिलते हैं, खनिजों की दृष्टि से संपन्न पठार है, बस इसीलिए तो इसे रूर प्रदेश कहते हैं, भारत का रूर प्रदेश। रूर जर्मनी का प्रदेश है जो वहाँ पर खनिज के लिए प्रसिद्ध है। तो यहाँ पर खनिज के लिए हमारे भारत में छोटा नागपुर पठार है, इसलिए इसे भारत का रूर प्रदेश कहते हैं। यहाँ से कोयला, लोहा, यूरेनियम, अभ्रक, बॉक्साइट इत्यादि खनिजों की उत्पत्ति होती है। दामोदर घाटी कोयले से समृद्ध क्षेत्र है। दामोदर घाटी, क्योंकि दामोदर घाटी भ्रंश घाटी में बहती है और हमने अभी बताया कि कोयला जहां भी मिलता है अधिकांश संभावना होती है कोयला नदी घाटी के क्षेत्रों में ही मिलता है। तो दामोदर घाटी भ्रंश घाटी में बहती है और इसके घाटी में, इसके घाटी के क्षेत्रों में कोयला आज सर्वाधिक मिलता है दामोदर में। कोयला क्षेत्र जो यहाँ पर कुछ कोयला क्षेत्र है, झरिया कोयला क्षेत्र, रानीगंज कोयला क्षेत्र, बोकारो, रामगढ़, करमपुरा। झरिया, रानीगंज, बोकारो, रामगढ़, करमपुरा, ये कुछ कोयला क्षेत्र हैं जो छोटा नागपुर पठार के कोयला क्षेत्र हैं। झरिया, रानीगंज, बोकारो, रामगढ़ और करमपुरा। मेघालय पठार मालदा गैप द्वारा राजमहल पहाड़ियों से अलग होता है। हमने बताया था मेघालय <clears throat> मेघालय में गारो खासी जयंतिया के बारे में अभी हमने समझाया। गारो खासी जयंतिया कुछ पहाड़ियाँ थी वहाँ मेघालय में, और यहाँ पर छोटा नागपुर के पठार में पूर्वोत्तर में राजमहल की पहाड़ियाँ थी। तो हमने बताया कि राजमहल की पहाड़ियों का विस्तार ही मेघालय का पठार है, मेघालय की पहाड़ियाँ हैं। लेकिन अब नदियों ने काट दिया है, ब्रह्मपुत्रा, गंगा एवं अन्य इसकी सहायक नदियों ने मिलकर बीच के हिस्से को काट दिया है और उस कटे हुए क्षेत्र को मालदा गैप कहते हैं। जो बांग्लादेश वाला क्षेत्र है, कटा हुआ मैदानी क्षेत्र है, उसे मालदा गैप कहते हैं। इसकी उच्चतम बिंदु जो है छोटा नागपुर पठार की उच्चतम बिंदु है पारसनाथ पहाड़ी। इसे मुंडाओं का प्रदेश कहते हैं पारसनाथ पहाड़ी को, क्योंकि इसके आसपास के क्षेत्र में मुंडा जनजाति की बहुलता पाई जाती है। पारसनाथ पहाड़ी के आसपास के क्षेत्र में मुंडा जनजाति अधिक पाया जाता है, इसलिए पारसनाथ पहाड़ी को मुंडाओं का प्रदेश कहते हैं। पारसनाथ पहाड़ी छोटा नागपुर पठार का उच्चतम बिंदु होता है। नेक्स्ट देखते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। अभी के लिए इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब कर, कर लिया करें, Video को लाइक करें। बहुत धन्यवाद।